हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम लॉरेंस बिश्नोई के बारे में जानेंगे कि कैसे एक पुलिस का बेटा कैसे इतना बड़ा गैंगस्टर बन गया। देखिए, लॉरेंस बिश्नोई का जो जन्म हुआ था 22 फरवरी उन्नीस सौ बानवे को हुआ था पंजाब में। इनके पिता एक पुलिस ऑफिसर थे और माँ एक गृहिणी थी। हालाँकि वो पढ़ी लिखी थी। जब ये पैदा हुए तो काफ़ी खूबसूरत थे और रंग इनका गोरा था। तो माँ ने इन्हें देखते हुए इनका नाम रखा लॉरेंस। लॉरेंस एक क्रिश्चियन नाम है, जिसका मतलब होता है एकदम साफ और चमकता हुआ सफ़ेद। उस माँ को क्या मालूम था कि जिस बेटे का नाम हम सफ़ेद रख रहे हैं, उसके कारनामे इतने काले होंगे कि वह पूरे कुल पर दाग लगा देगा। यह परिवार बिश्नोई समाज से आता था, इसीलिए उसका नाम हो गया लॉरेंस बिश्नोई, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है बिश्नोई तो उसका सरनेम है ना। लॉरेंस इतना स्मार्ट, एक्टिव और स्पोर्टी था कि माँ और पिता को लगता था कि वो स्पोर्ट्समैन बनेगा, खेल की दुनिया में अपना नाम रोशन करेगा, ना सिर्फ माँ बाप का बल्कि देश का नाम रोशन करेगा। लेकिन लॉरेंस बिश्नोई जुर्म की दुनिया का ऐसा नाम बन गया जिससे कई राज्यों के लोग खौफ खाते हैं। एक स्मार्ट नौजवान कैसे देखते ही देखते ऐसे कुख्यात गैंगस्टर लॉरेंस बिश्नोई में तब्दील हो गया कि जेल में होने के बावजूद जुर्म की दुनिया में उसका सिक्का चलने लगा। अब वो जेल से ही अपने काले कारनामों को अंजाम देता है। लॉरेंस चंडीगढ़ स्थित पंजाब विश्वविद्यालय में पढ़ाई करता था। वो कुश्ती लड़ता था। इसी दौरान वो छात्र राजनीति में उतरा। लॉरेंस ने चुनाव लड़ने के लिए एक संगठन बनाया जिसका नाम student organisation of Punjab university यानी एस ओ पी यू रखा और इसी के बैनर तले उसने छात्र संघ का चुनाव लड़ा। वो चुनाव हार गया। हार का बदला लेने के लिए उसने एक रिवॉल्वर खरीद ली और साल 2011 में जब चुनाव में लॉरेंस को हारने वाली टीम से सामना हुआ तो भिड़ंत में लॉरेंस ने फायरिंग कर दी। इसके बाद उसके ऊपर पहला प्रकरण दर्ज हो गया। लॉरेंस बिश्नोई के गैंगस्टर बनने के सपने के पीछे यह भी कहा जाता है कि आबोहर में एक कॉन्वेंट स्कूल में जब वो पढ़ाई करता था, उस समय उसकी एक दोस्त हुआ करती थी। वो दोनों चंडीगढ़ के डीएवी स्कूल में बारहवीं तक साथ साथ पढ़ाई किए थे। दोनों शादी भी करना चाहते थे, लेकिन जब लॉरेंस बिश्नोई ने चुनाव हार जाता है तो जो गैंगवार होता है उसमें उसकी गर्लफ्रेंड की मौत हो जाती है, जिसका बदला लेने के लिए वो पूरी तरह से अपराध की दुनिया में कूद जाता है। लॉरेंस को छोटे मोटे अपराधों में मजा आने लगा। इसी दौरान उसके मन में डॉन बनने का सपना जाग उठा। इसी के चलते बिश्नोई ने कुछ खिलाड़ियों और पुलिस वालों के बच्चों को मिला करके एक गैंग बना ली। इन्हें अपराध में शामिल कर बिश्नोई ने अपना पहला नेटवर्क पंजाब और हरियाणा में पसार दिया। इसके बाद इस गैंग का जो खौफ था वो आसपास के राज्यों में भी फैल गया। लेकिन लॉरेंस बिश्नोई अचानक से तब एक बड़े अपराधी के तौर पर जाना गया, जब 2018 में दिल्ली पुलिस ने संपत नेहरा के खिलाफ चार्जशीट दायर की। संपत नेहरा 2018 में बेंगलुरु से पकड़ा गया था। पूछताछ में सामने आया था कि संपत अभिनेता सलमान खान की हत्या करने वाला था। सलमान खान की हत्या की सुपारी उसे लॉरेंस बिश्नोई ने ही दी थी। इस खबर से फिल्मी दुनिया से लेकर मीडिया में हड़कंप मच गया। इसके बाद दूसरी बार बिश्नोई ने 2020 में शार्प शूटर राहुल उर्फ बाबा को सलमान की हत्या के लिए मुंबई भेजा था, लेकिन सारे प्लान के बाद लॉकडाउन लग गया और इसका प्लान वहीं पर रुक गया। कहा जाता है कि लॉरेंस बिश्नोई सलमान खान से नफरत करता है, क्योंकि सलमान खान को काला हिरण शिकार मामले में दोषी करार दिया गया था। दरअसल लॉरेंस जिस बिश्नोई समाज से आता है वो हिरणों के संरक्षण और रक्षा के लिए जाना जाता है। काले हिरणों की तो बिश्नोई समाज पूजा करते ही हैं, साथ ही दूसरे जानवरों के संरक्षण के लिए भी बिश्नोई समाज प्रयास करते रहते हैं। यही वजह है कि सलमान की हत्या करवाना इसकी चाहत बन गई। इन दिनों लॉरेंस बिश्नोई जेल में है, यानी कि प्रेजेंट टाइम में ये तिहाड़ जेल में बंद है, लेकिन वहां भी व्हाट्सएप के जरिए सुपारी लेकर जेल से ही हत्या जैसे संगीन जुर्म को अंजाम देता रहता है। यहीं से वसूली का काम भी चलता है इसका। इस बारे में एक बार तो अपने फेसबुक अकाउंट से जानकारी भी दी। और बिश्नोई की गैंग में करीब 700 कुख्यात शार्प शूटर शामिल हैं। इस गैंग का नेटवर्क देश में ही नहीं विदेश में भी फैले हुए हैं। Canada, Australia, Britain, France, Germany, अलग अलग देशों में इसके शार्प शूटर वहां पर मौजूद हैं। लॉरेंस बिश्नोई की गैंग में नामी गैंगस्टर गोल्डी बरार भी शामिल है, जिसका नाम सिद्धू मूसेवाला की हत्या में आया था। बरार फिलहाल में तो कनाडा में है, वो फरार है अपने देश से। और गैंग का मुखिया लॉरेंस बिश्नोई दिल्ली की तिहाड़ जेल में बंद है, जो कि हमने आपको बताया। लेकिन बिश्नोई जेल से अपना सारा काम ऑपरेट करता रहता है। बताया तो ये भी जाता है कि पंजाब, राजस्थान और हरियाणा के गैंगस्टर का सिंडिकेट मैक्सिको, इटली और थाईलैंड में बैठे अपने गुर्गों के साथ मिलकर रंगदारी, ड्रग्स तस्करी, जमीन कब्जा और हत्याओं को अंजाम देते हैं। या फिल्मों के अभिनेता पंजाबी कलाकार की सुपारी भी लेते हैं, जैसे कि अभी सामने आया था मूसेवाले की हत्या कर दी। या सलमान खान की लगातार ये लोग प्रयास कर रहे हैं मारने के लिए, या अभी ये बाबा सिद्दीकी को भी मार दिए इन लोगों ने। बिश्नोई न सिर्फ अपने काले कारनामों से बल्कि अपनी लाइफ स्टाइल की वजह से भी चर्चा में रहता है। वह दिन रात हनुमान चालीसा का पाठ करता है, कई घंटों तक जेल में एक्सरसाइज करता है। वो सिर्फ दूध मांगता है, एक दिन में करीब तीन से चार लीटर दूध वो पी जाता है। रिपोर्ट्स बताती है कि उसके साथ जेल में रहने वाले लोग उससे इतने इम्प्रेस हो जाते हैं कि बाहर आने के बाद लॉरेंस के लिए काम करने लगते हैं। वो भगत सिंह का फैन है और आए दिन फेसबुक पर अपने फोटो शेयर करता रहता है।